नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में बजाज हाउसिंग फाइनेंस के स्टॉक को थोड़ा टेक्नो फंडा एनालिसिस करेंगे और साथ में ही दो रिसेंट के आईपीओ की जो कल लिस्टिंग हुई है, एक तो आर्केड डेवलपर है और दूसरा नॉर्थन करके है, तो दोनों ही स्टॉक के टेक्नो फंडा को भी समझेंगे। तो तीन कलेक्टिवली इस स्टॉक में डिस्कशन होएगा। रिसेंट में जो आईएक्स में ब्रेकडाउन दिखे उसके बाद क्या करना चाहिए ऑलरेडी हमने अपलोड करा है और भी लेटेस्ट अपडेट वाले स्टॉक अपलोड हमने करे, उसको जाकर के वॉच आउट करें। मैं चाहूंगा कि जो भी क्वेरी किसी स्टॉक में है या आपको लगता है कि मुझे टेक्नो फंडा एनालिसिस या फंडामेंटल या टेक्निकल एस्पेक्ट्स डिस्कस करने चाहिए, स्टॉक के नाम कमेंट बॉक्स में लिखे। जिस स्टॉक का नाम मैक्सिमम आएगा उसको मैं कवर करने की कोशिश करूंगा। तो एपिसोड में आगे बढ़े, इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में शेयर करेंगे। बाजार के लर्निंग को अगर आप खुद से सीखना चाहते हैं, सभी एनालिसिस या जो टेक्निक्स होते हैं, तो आप हमारे मास्टर क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you. अब आगे बढ़ते हैं। बजाज हाउसिंग फाइनेंस में मुझे वही डर है जो हमारा डर जो टाटा टेक में था। एक शानदार लिस्टिंग, डिमांड 66,000 करोड़ के और जो बिडिंग आई वो three lakh twenty five thousand crore के, और ऑलरेडी ये स्टॉक आईपीओ के प्राइस से इस समय देखेंगे तो 100% गेन पे ट्रेड कर रहा है और इस समय मुझे लगता है कि थोड़ा बचना चाहिए। यहां देखेंगे अमिनेश अग्रवाल जी कुछ बातें जो हैं वो सामने कह रहे हैं, जो प्रभुदास लीलाधर के टेक्निकल एनालिस्ट हैं, वो कह रहे हैं कि stock will have a long consolidation unless and until very astronomical numbers are coming from the company, but there is always a risk in buying anything at 5 और फाइव एंड हाफ टाइम्स, यानी बुक टू वैल्यू की बात की जा रही है। Agarwal expects a long consolidation, और जो अग्रवाल जी एक्सपेक्टेशन कर रहे हैं, मेरे भी कुछ यही एक्सपेक्टेशन है। क्यों? क्योंकि पहले मैं चाहूंगा कि इसके फंडामेंटल को आप देखें। कंपनी 1,30,000 करोड़ की है और इंडस्ट्री के कंपैरेटिवली लगभग लगभग थ्री, थ्री पॉइंट फाइव टाइम्स ये स्टॉक महंगा चल रहा है, प्राइस अर्निंग रेशियो महंगा चल रहा है। यहां देखेंगे अच्छी अच्छी कंपनियां, L I C housing, PNB, Aadhaar housing finance, Aavas housing finance, Aptus, ये सभी स्टॉक इसके कंपैरेटिवली काफी अंडर वैल्यूड दिख रहे हैं। तो क्यों बजाज ही लेना है? और जिस प्रकार के वैल्यूएशन इस समय दिख रहे हैं, मुझे लगता है कि लॉन्ग कंसोलिडेशन इस स्टॉक में चलते दिखेगा। तो अगर मैं टेक्निकल एस्पेक्ट्स अगर इस स्टॉक के आपके साथ शेयर करूं तो यहां देखेंगे 70 के आसपास का प्राइस था, स्टॉक ने लगभग लगभग 188 तक के लेवल्स टच करे और उसके बाद धीरे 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 स्लोली स्लोली इस स्टॉक में सप्लाई आ रहा है। अगर शॉर्ट टर्म मोमेंटम भी प्ले करना है तो 166 के ऊपर, मिनिमम 166 के ऊपर जाने दे, वरना बहुत गिर नहीं जाएगा, लेकिन इन बिटवीन 120 150 में ये स्टॉक यहां टाइम लेते दिख सकता है।
इसके अलावा हमने आपको क्या कहा, दो आईपीओ जो NORTHERN ARC और आर्केड डेवलपर है वो आज लिस्टिंग हुई है और उसमें मेरे क्या व्यूज हैं। तो पहले मैं चाहूंगा कि आप आर्केड डेवलपर स्टॉक को टेक्निकली से पहले फंडामेंटली देखें। बहुत छोटी कंपनी, लगभग अट्ठाईस, उनतीस सौ करोड़ का मार्केट कैप, 23 का प्राइस अर्निंग रेशियो, जबकि इंडस्ट्री 44 पे। तो वैल्यूएशन वाइज ये स्टॉक बेटर दिख रहा है। कंपनी की आरओसी आरओई देखेंगे तो काफी ज्यादा, मतलब बढ़िया आरओसी आरओई दिख रहा है। प्रमोटर 70%, ईपीएस 8 और इस समय तो लिस्टिंग ही हुई है। डेट टू इक्विटी देखेंगे तो निग्लिजिबल डेट है, विच इज नहीं के बराबर। और कंपनी के कॉन्स तो कुछ है ही नहीं, आ, मतलब कॉन्स में एक यही है कि, आ, company might capitalising the interest cost, बाकी डेट को काफी रिड्यूस कराए। आरओसी आरओई देखेंगे तो काफी बेटर दिख रहा है। और यहाँ इंडस्ट्री के जो पीयर्स हैं, इंडस्ट्री के पीयर्स के कंपेरेटिवली ये स्टॉक देखेंगे तो ठीक-ठाक वैल्यूएशन में दिख रहा है। इसके अलावे कंपनी की सेल्स ग्रोथ जो है वो आउट परफॉर्मर है, प्रॉफिट ग्रोथ काफी आउट परफॉर्मर है। इसके अलावे कंपनी में अगर मैं आपको, अ, आरओसी और आरओई दिखाऊं तो कंपनी देखेंगे तो काफी, अ, बढ़िया रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और, अ, रिटर्न ऑन इक्विटी कर रहा है। डेट टू इक्विटी भी लगभग नहीं के बराबर है। और सेल्स देखेंगे तो काफी, अ, सेल्स में ग्रोथ दिखे है, प्रॉफिटेबिलिटी काफी बेटर रही है, मार्जिन कंसिस्टेंट है और इसके अलावा बहुत सारे इंफॉर्मेशन अभी नहीं है। एक बार मैं चाहूंगा कि इसके आप चार्ट को देखें कि आखिर इसका चार्ट कैसा दिख रहा है। तो ये आर्केड डेवलपर के चार्ट को मैंने ओपन किया, इस समय डाटा कुछ ज्यादा है ही नहीं, कल ही लिस्टिंग हुई और एक शानदार लिस्टिंग के बाद ऑलरेडी सेलिंग में दिख रहा है। मुझे लगता है कि इस स्टॉक को आप 140 के नीचे अगर अपॉर्चुनिटी मिले तो लॉन्ग टर्म के लिए एक अच्छा प्ले हो सकता है। और जो दूसरा स्टॉक है वो है नॉर्थर्न, यहां देखेंगे A R C capital limited 5000 crore की कंपनी। अगेन देखेंगे price earning ratio under valued comparatively industry का, आरओसी आरओई फेवरेबल है। अगर इसके पीयर्स के कंपैरेटिवली देखेंगे तो लगभग लगभग जितने भी पीयर्स लिस्टिंग है उसमें, अ, सबसे सस्ता स्टॉक, मार्केट कैप भी काफी छोटा, यानी पोटेंशियल है ग्रोथ का। कंपनी के अगर सेल्स ग्रोथ देखेंगे तो काफी फेवरेबल दिख रहा है, प्रॉफिट ग्रोथ भी देखेंगे तो इंडस्ट्री के कंपैरेटिवली ठीक ठाक ही दिख रहा है। आरओसी आरओई देखेंगे तो ठीक है, मतलब नंबर्स जो है इतने बुरे नहीं दिख रहे हैं, इन द लाइन नंबर दिख रहा है। इसके अलावा अगर कंपनी में, अ, एफआई की होल्डिंग भी है, अ, डीआईज ने काफी माल भरे हैं, डीआईज के पास देखेंगे तो काफी, अ, माल दिख रहा है। पब्लिक के पास 66.90% है। अ, पब्लिक में तो प्रमोटर भी आने चाहिए। यहां देखेंगे पब्लिक में, अ, लगभग लगभग जो बड़े नाम हैं वो लगभग लगभग 30-40% के आसपास का है। तो इसके अगर चार्ट को एक बार देखा जाए, नॉर्थर्न, अ, आर्क के चार्ट को अगर देखते हैं तो ये भी कल ही लिस्टिंग हुई है।
और लिस्टिंग के बाद से ही सेलिंग आया तो अभी तुरंत नहीं पकड़े। जो भी स्टॉक लिस्टिंग के बाद इस प्रकार के डाउन ट्रेंड में जा रहा है तो या तो 330 के ऊपर की क्लोजिंग होने दें ताकि आप एक अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करें, या फिर पूरा सेलिंग होने के बाद जब बड़े वॉल्यूम का ब्रेकआउट हो वहां से आप इस स्टॉक को कैच कर सकते हैं। I hope ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा। Thank you for watching this video. Thank you.